हाई गाईज मेरा नाम है कलपिश गर्ग और अपने इस स्वीडियो में आप सभी का मैं वेलकम करता हूँ दोस्तो आज के स्वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यूट्यूब पर बहुत ही जल्दी 1000 सब्सक्राइबर और 4000 गंटे का वाच्टाइम कैसे पूरा किया जाए दोस्तो यहाँ पर मैं आपको कोई magic trick नहीं बताने वाला लेकिन मैं आपको यह बताने वाला हूँ कि कैसे आप smart तरीके से कुछ ऐसे वीडियो बनाएं जो यूट्यूब पर बहुत कम संख्या में अवेलेबल हैं और उसके searches बहुत ज्यादा हैं अगर आप ऐसे topic पर वीडियो बनाना शुरू कर देते हैं तो normally एक महीने के अंदर आपका यह जो target है वो पूरा हो जाता है और यह मैंने अपने 2-3 channel पर कर भी रखा है तो फूरी detail में अपने इस studio में बताऊंगा लेकिन उससे पहले एक खास निवेदन कि आप इस channel पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने इस channel को subscribe नहीं क्या है तो सबसे पहले आपको Google Chrome ओपन कर लेना है और यहां पर आपको लिखना है Google Ads तो यहां पर अगर आपका account नहीं है तो आप अपना email id डाल कर और एक नया password बनाकर आप अपना account यहां पर बना सकते हैं और आपके पास अगर यह account है तो आप Google Ads में sign in कर लिजिए तो यहां पर आप एक YouTube के website का tab खोल लिजिए यह रहा हमारा YouTube और दोस्तों आप एक MS Word की जो file है उसे भी open कर लिजिए तो आपको YouTube में अगर किसी वीडियो का topic सर्च करना है तो मैं लिखता हूं और मुझे laptop से जुड़ा हुआ कोई वीडियो बनाना है अब यहां पर laptop के आगे एक में star लगा दूँगा तो जैसे ही में star लगाता हूं तो laptop से जुड़े जितने भी सबसे ज्यादा search किये जाने वाले questions है वह यहां पर आ गए तो यहां पर देखे नीचे लिखा है report search prediction इसके उपर मैं क्लिक करूंगा और इन सबकों में यहां से copy कर लेता हूं यहां पर Ctrl C दबाके में इसे copy कर रहा हूं और यह जाऊंगा मैं word की file में और इसको यहां पर Ctrl V से में paste कर रहा हूं अब दूस्तों आपको क्या करना है सबके last में comma लगा देना है जोकां तक देखते रही है दोस्तों बहुत ही important वीडियो है और यह किस तरह से काम करता है इसका मैं आपको प्रमान भी देने वाला हूं यहां से हम इसको copy कर लेंगे अब हम वापस Google Chrome में आ जाएंगे और यहां पर हम गये थे Google Ads हमने खोल रखा है यहां पर जाएंगे टूल के अंदर हम keyword planner को open करने वाले हैं यह रहा keyword planner अब यहां पर discover new keyword पर हम click करेंगे और जितने भी keyword हमने यहां पर copy किये थे इसको हम यहां पर paste कर देते हैं और यहां से हम इसको get result पर click करते हैं यहां पर Google दे रखाया है तो Google और search partner हम दोनों कर लेते हैं और यहां पर June 2020 से मई 2021 तक का दे रखाया है तो हम सिर्फ इसको last month का कर लेते हैं अब दूस्तों आपको क्या करना है इसको यहां पर download कर लिजिए csv file में तो आपका जो excel seat है वो यहां पर download हो जाएगा यहां पर देखना अभी नीचे आने वाला है यह दिखिए हमारी जो excel seat है वो इस download हो चुकी है इसको हम open कर लेते हैं अब दूस्तों यहां पर आपको उपर वाला यह जो है वो डिलीट कर देना है इसको भी मैं डिलीट कर लेता हूं यह दोनों हमारे किसी काम के नहीं और यह जो extra part है उसको भी मैं डिलीट कर देता हूं यह दिखिए अब यहां से हम इन कॉलम को थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं ताकि हमें clear दिखाई दें करना है यह जो एक नंबर लिखा हुआ है इसके उपर क्लिक करना है और यहां पर शॉल्ट एंड फिल्टर में जाना है और यहां पर आपको फिल्टर लगा देना है अब यह जो average हमारे views हैं उसको हम 50, 0 और 500 और blank इनको हम हटा देते हैं सिर्फ 5,000, 50,000 और 5,000,000 रहने देत हैं अब हमारा जो competition है उसमें भी हम सिर्फ 0, 1 और 2 ही रहने देते हैं ज्यादा competition हमें चाहिए नहीं क्योंकि high competition word होगा तो फिर वो हमारे किसी काम का नहीं हमें competition 0 चाहिए या फिर कम से कम एक हो और यहां पर जो bids दे रखी है वो भी हम high bids वाले सारे ले लेते हैं blank को हम न अब दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि सबसे उपर how to take screenshot in laptop यह वाला जो question है या फिर आप वीडियो का topic भी कह सकते हैं इसके searches जो है वो 5,000,000 हैं मतलब पिछले एक महीने में 5,000,000 लोगों ने इसको search किया है इसका competition low है और competition बिल्कुल 0 के आसपास है तो चलिए इसक में इसको copy कर लेता हूँ यहां से मैं इसको control C करूँगा और हम चले जाएंगे YouTube के उपर पर में इसको paste कर देता हूँ और search कर लेते हैं आपर देखिए जिन लोगों ने इस पर वीडियो बना रखे हैं उन पर 4.6 million view है से 2 साल के अंदर और भी नीचे जाते हैं तो यह नीचे जाते हैं और नीचे जाते हैं और जैसे ही आप चौथे नंबर पर जाते हैं तो आपको वीडियो दिखाई देता है मेरा यह देख लीजिए कलपेश गर्ग और एक साल के अंदर यहां पर 4.66.000 views है तो इसका जो topic है वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने क्या लिया हुआ है तो दुस्तों आप यहां पर देख सकते हैं यह मेरा चैनल है कलपेश गर्ग और यहां पर how to take screenshot in laptop यह मैंने वीडियो बना रखा है लाश्ट यही बनाया था और उसके उपर 4.66.193 यह यहां पर views हैं चलिए यह तो एक example हो गया दूसरा example और ले ले लेते हैं तो यहां से हम how to download YouTube video in laptop इसको copy कर लेते हैं और इसको हम यहां पर paste करते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं यह दूसरे नंबर पर मेरा वीडियो है एक साल पहले बनाया है और 1.7 million views है मतलब लगबग यहां पर 17,000,000 views हैं एक साल के अंदर 17,000,000 तो एप्रोक्सिमेट आप देख सकते हैं कि 1.2 lakh हर महिने यहां पर आये हैं तो लगबग एक से डेड़ लाक व्यू अगर आपके एक महिने में आते हैं तो एक हजार सब्सक्राइबर और चारहजार कंटे का जो वाच टाइम है वह बहुत ही आसानी से पूरा हो जाता है तो पूलिएगा अगर आपका यूट्यूब से जुड़ा कोई प्राशना है तो कमेंट में जरूर बताईए आज ते के लिए इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए जय हिंद जय बारत जय बारतिय सेना